कैसे हो जवानों, आशा करता हूं कि शानदार और ज़बरदस्त हो गए। देखो SSC GD का जो है उनतालीस हज़ार पदों पे वैकेंसी आई थी, फॉर्म भी भरा चुका है। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग फॉर्म को भर दिए होंगे। इस बार कितनी फॉर्म भरी गई है, कंपटीशन ऑफ लेवल क्या रहने वाला है, कहीं ना कहीं इसको जानने की ज़रूरत है। और लास्ट तीन चार साल का जो रिकॉर्ड रहा है, कहीं ना कहीं आप उससे भी जो है एक बार कंपेयर कर सकते हो। और इस बार एग्जाम का भी डेट आपको बता दिया गया है कि जनवरी फरवरी में एग्जाम देखने को मिलेगा। तो कितना आपको एक टारगेट लेके चलना होगा, कितने प्रश्न सही करने होंगे, इन सब कुछ के बारे में बात करेंगे। और जिनका भी एग्जाम खराब गया है, कहीं ना कहीं एक टारगेट बना के इस बार पढ़ाई जारी कर सकते हैं। अब SSC GD की वैकेंसी 2018 में आई थी, फिर 21 में आई थी, 22 में आई थी और 23-24 में जो है दो वैकेंसी, मतलब इस साल दो वैकेंसी। अभी तो एक की जो है आपकी फिजिकल वगैरह मेडिकल वगैरह जो है ख़त्म हुआ है, मेडिकल चल ही रहा कुछ लोगों का, और फिर से जो है एक वैकेंसी आई। अब क्या कैसे है, 2018 में जो वैकेंसी आई थी, अगर हम लोग उसके बारे में समझे तो 2018 में टोटल वैकेंसी साठ हज़ार थी, साठ हज़ार दो सौ दस। और टोटल फॉर्म की बात करें तो आपको बावन लाख के आसपास लड़कों ने फॉर्म को भरा था। साठ परसेंट, पचपन परसेंट, पैंसठ परसेंट, इससे ज़्यादा जो है लड़के एग्जाम में अपीयर नहीं हो पाते हैं। अगर कंपटीशन ऑफ लेवल की बात करें तो 2018 में एक सीट पे मात्र छियासी लड़के थे। वहीं अगर हम 21 में बात करते हैं तो 21 में वैकेंसी थी पच्चीस हज़ार, लेकिन सबसे ज़्यादा फॉर्म भरे गए थे क्योंकि आपको उस समय कोरोना काल का समय चल रहा था, काफ़ी सारी वैकेंसी नहीं आ रही थी, तो इस तरह से देखने को मिला था। और कोरोना काल के बाद जो है ये लंबी चौड़ी वैकेंसी देखने को मिली थी। तो 2021 में इकहत्तर लाख फॉर्म भरे गए थे और मात्र वैकेंसी थी पच्चीस हज़ार, लेकिन एग्जाम कितना दिए, चालीस लाख के आसपास। वहीं 2022 की बात करें तो 2022 में जो है चौवन लाख लड़कों ने फॉर्म को भरा था, जिसमें से 35 लाख लड़कों ने एग्जाम दिया था और जो है पचास हज़ार सीटों पे वैकेंसी थी। वहीं तेईस चौबीस की बात करें, जो कि अभी वैकेंसी में बहुत सारे लड़कों का सिलेक्शन भी हो गया होगा और ये दूसरी जो वैकेंसी है इसका भी फॉर्म भरे होंगे। तो ये जो वैकेंसी थी छियालीस हज़ार छः सौ सत्रह पोस्ट पे वैकेंसी थी, इसमें जो है सैंतालीस लाख के आसपास फॉर्म भरे गए थे, तीस लाख लड़कों ने जो है एग्जाम को दिया था। अब आते हैं जो अभी का सिनेरियो देखने को मिल रहा है और अभी जो है कितने फॉर्म भरे गए हैं, जो उनतालीस हज़ार पोस्ट पे वैकेंसी देखने को मिल रही, जिसमें आपने फॉर्म को भरा है। तो देखिए अभी तो आरटीआई रिप्लाई नहीं आया है, तो एग्जैक्ट डाटा आपको नहीं मिल पाएगा कि सैंतालीस लाख है कि बयालीस लाख है, लेकिन इस बार जो है बयालीस से तैंतालीस लाख के आसपास फॉर्म भरे गए हैं। अब आरटीआई फाइल बहुत सारे बच्चों ने कर दिया है, हमारे पास जो Instagram पे फोटो भी आया है, बहुत जल्द जो है इसका विद इन ए मंथ जो है आपको एक रिपोर्ट भी आ जाएगी कि कितने जो है फॉर्म को, कितने लड़कों ने फॉर्म को भरा है। ठीक है, अब रही बात की उपस्थिति की, तो 40 से 42 लाख लड़कों ने फॉर्म भरा है, तो हार्डली अगर उपस्थिति की बात करें ना तो 25 से 30 लाख के आसपास लड़के उपस्थित होंगे, एग्जाम को देंगे। ठीक, अगर कंपटीशन ऑफ लेवल की बात करें तो मतलब जैसे ऊपर में आपको कंपटीशन देखने को मिले हैं 18 से लेकर और 23 तक, वही कंपटीशन का लेवल रहने वाला है। ये नहीं कि कंपटीशन का लेवल आपको अप देखने को मिलेगा। 100 से 105 लड़के एक सीट पे फाइट करने वाले हैं, तो कंपटीशन ऑफ लेवल यही रहने वाला है। और देखो इस बार सिलेक्शन होने का ज़्यादा चांसेज है। क्यों चांसेज है मैं वो सबको समझाता हूँ। क्या है कि एक ही साल में दो वैकेंसी, एक तो जो है आपकी चल ही रही है, जो कि आप बहुत सारे लड़कों ने जो है फॉर्म को भरा होगा और बहुत सारे लड़कों का फाइनल सिलेक्शन भी हो गया होगा। एक ही साल में दो वैकेंसी, छियालीस हज़ार उनतालीस हज़ार। जो छियालीस हज़ार वाले लड़के होंगे वो उनतालीस हज़ार में भी फॉर्म भरे होंगे, जाहिर सी बात है। और मोस्टली लड़कों का सिलेक्शन जो है छियालीस हज़ार में हो जाएगा। अब क्या है कि छियालीस हज़ार वाले लड़के जो हैं इनका मेडिकल वगैरह चल रहा, आपको भी पता है, फिजिकल मेडिकल ये सारा चीज़ें देखने को मिल रही है, दोनों साथ साथ हो रहा। तो इनकी ज्वाइनिंग जहां तक उम्मीद है कि जनवरी फरवरी तक हो जाए। अगर नहीं भी होती है तब भी अगर ये एग्ज़ाम देते हैं, जो छियालीस हज़ार में सिलेक्शन जिनका हुआ है, वे जो हैं फाइनल सिलेक्शन नहीं ले पाएंगे उनतालीस हज़ार वाला में, क्योंकि फाइनल इसका अगर हम रिपोर्ट की बात करें, जो जो उनतालीस हज़ार वाली वैकेंसी है ये कहीं ना कहीं जून जुलाई तक चला जाएगा। अरे जनवरी फरवरी में तो एग्जाम ही होगा, एग्जाम के दो ढाई मंथ के बाद आपकी फिजिकल मेडिकल होगी, फिर तमाम प्रोसेस जून जुलाई तक चल ही जाएगा, तब तक इनका ज्वाइनिंग हो जाएगा। तो इस तरह क्या होगा कि जो मतलब अच्छे खासे नंबर लाने वाले लड़के थे उनका उस उसमें सिलेक्शन हो जाएगा छियालीस हज़ार वाला में, और जो मीडियम रेंज के लड़के थे वे इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। तो ओवरऑल बात करें तो इस बार अच्छा मौका है, यदि आपने फॉर्म को भर रखा है तो थोड़ा सा आपका तैयारी अगर अप एंड डाउन भी रहता है तब भी आपका सिलेक्शन होने का चांसेज रहेगा। अब थोड़ा सा एक नॉर्मल डाटा पे बात कर लें कि इस बार जो है आपको कितने नंबर लाने पड़ेंगे यदि आप अपना First Preference चाहते हो तो, जिसका Cutoff जो है पूरा ऑल इंडिया में एक ही लगता है, स्टेट वाइज नहीं लगता है, उसके लिए तो जो है आपका 95% नंबर आता है तब भी जो है आपका सिलेक्शन होता है। वो एनआईए हो गया, एसएसएफ हो गया, ये सारी जो पोस्ट है इस पोस्ट के लिए देखने को मिलता है। सीबीसीआईडी हो गया, इन सारे पोस्ट के लिए जो है आपको जो है 95% प्लस लाने पड़ते हैं नंबर। लेकिन रही बात सीआईएसएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, इन सारे पोस्ट के लिए, तो ये जो है इनके लिए आपको नॉर्मल एक Cutoff देखने को मिलता है। अब ये वेरी करता है स्टेट वाइज भी, नक्सल डिस्ट्रिक्ट वाइज भी, इसके अलावा जो कुछ स्टेट ऐसे हैं जो कुछ अदर देश से लगते हैं उस वे भी जो है वेरी करता है। जैसे कि इसकी Cutoff जो है, इसकी रिजल्ट जो है तमाम तरह से देखने को मिलती है। अब आप बिहार से ही बिलोंग करते हो और बिहार में ही कुछ जिला नक्सल प्रभावित डिस्ट्रिक्ट है तो उसका अलग Cutoff देखने को मिलता है। तो इस तरह से तमाम तरह के Cutoff देखने को मिलते हैं। फिर से अलग अलग स्टेट का अलग अलग Cutoff देखने को मिलता है। तो एक अगर मोटा मोटी एवरेज बात करें तो आपसे 80 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर 80 क्वेश्चन में अगर आप 60 क्वेश्चन सही कर देते हो तो आपकी सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटी हो जाती है।
अब कहीं कहीं पे 50 पे भी आपका सिलेक्शन हो जाता है, कहीं कहीं पे 60 क्वेश्चन भी सही करने पड़ते हैं, कहीं कहीं पे 40 क्वेश्चन सही करके भी लड़के सिलेक्शन ले लेते हैं, 80-90 नंबर ला के भी सिलेक्शन हो जाता है। कहीं पे 130, 140 नंबर लाते हैं, कहीं कहीं पे 160 में 160 नंबर आता है, एक सौ सत्तावन, एक सौ तिरपन नंबर आता है, तब सिलेक्शन होता है। तो यदि आप बिहार और यूपी जैसे स्टेट से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे थोड़ा सा Cutoff आपको हाई देखने को मिलता है नॉर्मल जिला से अगर आप बिलोंग करते हो। यदि आपका बॉर्डर लगता है, यदि आपका नक्सल लगता है, तो आपको जो है थोड़ा सा कम भी नंबर लाओगे तो काम चलता है। तो एक ओवरऑल टारगेटेड अगर हम बात करें कि कितना क्वेश्चन आपको सही करना पड़ेगा, तो आपको जो है कम से कम 60 क्वेश्चन सही करने होंगे अगर आप SSC GD में रिजल्ट चाहते हो तो। जो आपका मनचाहा पोस्ट होगा वो आपको मिल सकता है। तो एक टारगेट रख के चलना है कि हमारा 60 क्वेश्चन सही हो। तो इस बार अगर आप सिलेक्शन चाहते हो तो मॉक टेस्ट लगाओ, देखो अगर आप 60 क्वेश्चन के आसपास हो, 60-70, तो बिल्कुल आप जो है एक दायरे में हो और आपकी सिलेक्शन होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। ओवरऑल यही आपका कंपटीशन ऑफ लेवल भी रहने वाला है और यही आपका सब कुछ देखने को मिलने वाला है। कोई भी क्वेश्चन क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में पूछिए, इसके साथ साथ Instagram पे आके भी पर्सनली पूछ सकते हो।